जय हिंद दोस्तों, आप सभी का इन्वेस्टिंग क्लब से चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम जिस कंपनी का एनालिसिस करने वाले हैं उसका नाम है nureca. इस कंपनी का नाम तो आप सभी ने सुना होगा। कोविड नाइन्टीन के बाद से हेल्थ केयर सेक्टर है और फार्मा सेक्टर है, इस पर बहुत सारी चीजें जो है वह चेंजेस आई है। यह कंपनी जो है वह हेल्थ केयर सेक्टर में की काम करने वाली कंपनी है। इस कंपनी का शेयर जो है वह पिछले साल 2021 में लिस्ट हुआ था, तब से लेकर इसने अपने निवेशकों को अच्छा रिटर्न दिया है, लेकिन अभी जो है इस शेयर पर लगातार गिरावट हो रही है। इसके पीछे क्या कारण है, इसको जानने और समझने का जो है वह प्रयास करेंगे। सबसे पहले कंपनी के बारे में बता देते हैं। कंपनी जो है वह हेल्थ केयर सेक्टर में काम करने वाली कंपनी है। कंपनी का स्लोगन है थिंक फील क्रिएट, यानी अगर आप किसी भी चीज को सोचते हैं फिर उसके बाद उसको फील कीजिए और उसके बाद जो है इसका क्रिएट कीजिए। कंपनी जो है वह मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है, जिसमें यह हेल्थ डिवाइस से जुड़े हुए प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है। यह इस क्षेत्र में 50 से ज्यादा प्रोडक्ट जो है वह बनाती है। कंपनी न केवल भारत में काम करती है बल्कि इसके अलावा यह दूसरे देशों पर जो है वह काम करती है। अब बात कर लेते हैं कंपनी के शेयर के बारे में। कंपनी जो है वह स्टॉक मार्केट पर लिस्ट होती है। इसने अपने निवेशकों को अच्छा रिटर्न दिया, उसके बाद शेयर पर जो है वह लगातार तेजी जो है वह होती रही और यह छह सौ तेईस रुपए का शेयर जो है एक समय पर करीबन सत्रह सौ तेरह रुपए पर जो है वह ट्रेड कर रहा था, यानी करीबन दो सौ सत्तर प्रतिशत की तेजी जो है इस पर जो है आ गई थी। उसके बाद जो है इस शेयर पर लगातार गिरावट का दौर जो है वह शुरू होता है। और अभी अगर आप इस शेयर का देखेंगे तो जब से जो बड़ी कंपनियां हैं उनके शेयरों में गिरावट आना चालू हुआ है, तब से इसका शेयर भी काफी ज्यादा गिरावट जो है वह देख रहा है। अभी हाल ही में इस शेयर ने अपने जो आईपीओ का जो लेवल था पाँच सौ पचासी रुपए का लेवल जो है उसको भी तोड़ दिया है। अब बात करते हैं कि आपको इस शेयर पर जो है वह क्या करना चाहिए। दोस्तों, अगर आपने इस शेयर पर लंबे समय के लिए निवेश किया हुआ है तो आपको जो है कुछ परसेंटेज जो है अपनी प्रॉफिट बुकिंग जो है वह जरूर कर लेनी चाहिए। और अगर आप लॉस में भी है तो भी कम से कम 50% जो है अपना लॉस जो है वह बुक कर लीजिए, क्योंकि जब भी कोई शेयर जो है अपने आईपीओ प्राइस के नीचे आता है तब उसके बाद जो है उस शेयर पर गिरावट जो है और भी ज्यादा तेजी देखने को मिलती है। यहाँ पर देखेंगे कि जब इस शेयर पर जो है जब तेजी आ रही थी तो लोगों का पार्टिसिपेशन जो है वह बहुत ही ज्यादा कम था, यानी जो स्मार्ट प्लेयर है उसने जो है प्राइस को जो है यहाँ से यहाँ तक जो है वह मैनिपुलेट करके लेगा, उसके बाद यहाँ पर जो है वह ट्रम्प कर दिया। अभी देखेंगे तो वॉल्यूम जो है वह काफी ज्यादा हाई जो है वह दिख रहा है। इसके पीछे कारण क्या है कि जब भी रिटेल निवेशक जो है वह किसी शेयर पर एक्टिव होते हैं तब वॉल्यूम जो है वह काफी ज्यादा हाई हो जाता है।
यहाँ पर देखेंगे कि जो बड़े प्लेयर है उन्होंने रिटेल निवेशकों को जो है अपना शेयर जो है वह डंप कर दिया है। यह जो है इस वॉल्यूम को जो है वह दिखा रहा है। दोस्तों इसी तरह की और नॉलेजेबल जानकारी के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।